तो हलो दोस्तों गुड मॉर्णिंग जै स्री कृष्णा अभी सुबह के बच्चु के है चार और पहले बात तो ही बता दू कि हम विलोग बना रहे हैं और बहुत सारे मेरे को इंस्टाग्राम पर मेसेज आये थे कि जट दिस भाई आप है ना वीडियो बनाओ तो हिंदी में बनाना क्योंकि बहुत सारे मेरे जो दोस हैं उनको गुजराती नहीं आती है तो मैंने बुला चलो आज आपकी जो डिमांड है तो हम पूरी कर देंगे तो हमारा वीडियो रहेंगा यह पूरा का पूरा हिंदी में तो अभी हम पहले तो दूद निकलने वाले गाई का दू कि अभी तक तो भाई सो रहे हैं ऐसे भी बहुत लेट हो जोके हैं अगे अधिश्या ओई अजय उठें उठ मोड़ो से क्यूए पांच वागे उठें कि अभी उठें बाई अब उठें उठें और एक भाई डर सोया हुआ है तो इसको भी जगाते भाई ओबालो उठेंगा पात बज चुके भाई बहुत लेट होगे जल्दी उठ पांच ने बोला तो भाई उठने वाला नहीं है बोलेंगा अभी टाइम में पांच में सुंदे अरे उठें भाई उठें उठें अभे अरे उठ जाए तो अभी फिरेश भाई है जो उठ चुके है और अभी दूद निकाल रहे हैं अभी सेकंड गाई है फर्स गाई जो उदर सामने जो इसका दूद निकाल दिया है अभी यह निकल रहे हैं अभी दूद निकल रहे हैं और यह निकाल रहा है दूद तो भी कितना डाम लगेंगा पूरे गाई का दूद निकलने को आदा गंता लगी आदा गंता लगे वाला एच तो अभी यहां का जो पूरा काम है वो हमारा हो गया है तो अभी हम जा रहे हैं गन्ना काटने को तो अभी हम हमारे साथ है वो एक चोटा भाई है हमारा और एक दुसरा यहां भाई है तो अब हम जा रहे हैं गन्ना काटने को तो अब हम पोच्च चुके हैं खेत में और रहा सामने इधर हैं है कि इधर सामने वाला जो घंडा है उकाटने का अईसा तो हम दो चार दिन से लेकर जा रहे हैं लेकिन आघ लिए आज फाइनली एक ट्रेक्टर भरेंगा और साथ में में दो भाई है और एक भाई जो सुरेश भाई है जो पीछे से ट्रैक्टर लेकर आ रहे तो पहले हम ती तो अभी यह ट्यक्टर आ चुका है और यह ट्यक्टर भर रहा है और अभी हमने पुरा का पुरा काट दिया है अभी खाली जो भरने का वाकिए तो अभी इसको भरने को कम से कम 15-20 मिट लगेंगी 15-20 मिट में बर जाएंगा तो दोस्तों हमारा ट्यक्टर जो है अब भर चुका है और अब हम निकल रहे हैं भर पर जाने के लिए और यह रहा हमारा बुलेट तो अभी हम निकल रहे हैं घर को जाने के लिए ओके ओके थालो जो कि तो अब यह तेक्टर आ चुका है घर को और अभी जो कि हमने हम पर बहुत कर खाली किये हुए तो अभी यह भी यहीं पर खाली करने का हैं कि हाथ से खाली करना पड़ेंगा उसकी पूइब हीडोली खरब हो गई तो इसके उसे हाथ से खाली करना पड़ेंगा है तो आख जाग जाल कि अधर अधर कि कर दो प्रच त तो टेक्टर हो गया है खाली और अभी इस व्लॉग को करेंगे खतम और मिलेंगे कोई नेक्स्ट नए व्लॉग में तब तक के लिए जैद्वार कदीश जैए स्रीक्रिश्न